Hello friends, welcome to the Success Kendra. Friends देखिए, आज इस सेशन में हम लोग bihar police constable की जो भर्ती वर्ष 2023 में इक्कीस हज़ार तीन सौ इक्यानवे पदों पर आई हुई है, जिसके एग्जाम डेट जो है एक, सात और पंद्रह अक्टूबर 2023 को निर्धारित है, उसके लिए हम लोग आज इस सेशन में साइंस के यानी कि विज्ञान के टॉप लेवल के क्वेश्चंस को कवर करेंगे। इसी तरह के प्रश्न जो है bihar पुलिस के एग्जाम में पूछे जाते हैं। काफ़ी इंपॉर्टेंट यह सेशन है, सेशन को पूरा लगाइएगा। और देखिए फ्रेंड्स, आज ही मैंने आपको bihar पुलिस में 2010 से लेकर के 2023 तक में जितने भी ज्योग्राफी के प्रश्न पूछे गए हैं उनको मैंने कवर कराया हुआ है। तो अगर आपने उस सेशन को नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिएगा। साथ ही साथ मैंने दो करंट अफेयर का वीडियो भी कराया हुआ है bihar पुलिस एग्जाम के लिए, तो उसको भी ज़रूर देख लीजिएगा। सभी वीडियोज़ का लिंक आपको आज की इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। फ्रेंड्स, चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जो बगल में बेल आइकन है, घंटी का निशान है, उसको ज़रूर दबा लीजिएगा, ताकि जब भी bihar पुलिस भर्ती 2023 से संबंधित कोई भी इंपॉर्टेंट वीडियो अपलोड किया जाए तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच जाए। तो चलिए फ्रेंड्स, बिना देरी किए हुए सेशन आज के स्टार्ट करते हैं। पहले प्लीज़ एक बार सेशन को सभी लोग लाइक कर दीजिए और जब सेशन समाप्त हो जाएगा तो इसका लिंक किसी भी एक ग्रुप में ज़रूर ही शेयर कर दीजिएगा। पहला प्रश्न पढ़ेंगे। पहला प्रश्न है कि कोशिका के समूह को क्या कहते हैं। आंसर अगर आप जानते हैं तो आंसर कमेंट में देकर के बताते चलेंगे। कोशिका के समूह को क्या कहते हैं? तो कोशिका के समूह को कहा जाता है ऊतक। ऑप्शन तीन राइट आंसर हो जाएगा ऊतक। ठीक है। अच्छा, ऊतकों का जो समूह होता है, ऊतकों का समूह, कोशिकाओं के समूह को तो ऊतक कहा जाता है, लेकिन ऊतकों के समूह को क्या कहा जाता है? तो ऊतकों के समूह को अंग कहा जाता है। अच्छा, एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स ध्यान रखेंगे, ऊतकों का अध्ययन क्या कहलाता है, ये भी प्रश्न पूछा जाता है। तो ऊतकों का अध्ययन जो है ये कहलाता है हिस्टोलॉजी। क्या कहलाता है? ऊतकों का अध्ययन, ऊतकों का अध्ययन कहलाता है हिस्टोलॉजी। देखिए फ्रेंड्स, जो भी मैं एक्सप्लेन करूंगा उसको आप ध्यानपूर्वक जरूर सुनिएगा। इससे क्या होगा कि एक प्रश्न के साथ साथ आपके दो तीन प्रश्न कवर होते चलेंगे। चलिए, ये सेशन थोड़ा सा टफ रहेगा, लेकिन घबराना नहीं है। अगर आप इस सेशन से पचास प्रतिशत भी प्रश्नों को सॉल्व कर लेते हैं तो समझिए कि आपकी तैयारी बेहतरीन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि पौधे में लचीलेपन का गुण किस ऊतक के कारण होता है। अब थोड़ा सा यहाँ पर आप ध्यान देंगे, थोड़ा सा हम लोग पादप ऊतक के बारे में जान लेते हैं। देखिए, पादप ऊतक जो होता है यह दो प्रकार का होता है। एक होता है, यहाँ मैं लिख देता हूँ आपको, विभाज्योतकी ऊतक। ठीक है, एक होता है विभाज्योतकी ऊतक और दूसरा होता है अस्थायी ऊतक। क्लियर? एक होता है विभाज्योतकी ऊतक, दूसरा होता है अस्थायी ऊतक। अब देखिए, ये जो विभाज्योतकी ऊतक है इसको अंग्रेजी में कहा जाता है मेरिस्मेटिक टिश्यू। मेरिस्मेटिक टिश्यू कहा जाता है। यह पौधे के अंगों की वृद्धि के लिए उत्तरदायी होता है। और जो अस्थायी ऊतक होता है यह क्या होता है, यह पौधे के जो यांत्रिक सहायता होते हैं, पौधे में लचीलापन होता है, पौधे के भोजन संचय होता है, पौधे में जो जल और भोजन का परिवहन होता है, इन सब के लिए ये जिम्मेदार होता है। कौन? तो अस्थायी ऊतक। क्लियर है? चलिए अब यहाँ पर आप देखेंगे फ्रेंड्स कि ये जो विभाज्योतकी ऊतक है ये भी तीन प्रकार का होता है। एक होता है एपिकल मेरिस्टेम, जिसको कि हिंदी में कहा जाता है शीर्षस्थ विभाज्योतकी ऊतक। ये क्या होता है? यह ऊतक जो होता है जड़ और तने के शीर्ष भाग में होता है। दूसरा होता है पार, पार्श्वत, यानी कि इसको लेटरल मेरिस्टेम कहा जाता है। यह जड़ और तने के पार्श्व भाग में होता है। और तीसरा होता है, तीसरा जो होता है वो आपका होता है अंतर्वेशी विभाज्योतकी ऊतक। ठीक है, तो ये भी तीन प्रकार का होता है और खास करके अस्थायी ऊतक इंपॉर्टेंट है। तो मेरा मकसद आपको अस्थायी ऊतक बताना है। देखिए अब अस्थायी ऊतक जो होता है ये भी दो प्रकार का होता है। एक सरल ऊतक होता है, एक सरल ऊतक होता है और एक होता है जटिल ऊतक। एक सरल ऊतक होता है और एक जटिल ऊतक होता है। ठीक है, अब देखिए ये सरल ऊतक में जो आते हैं पेरेन्काइमा, उसके बाद कोलेनकाइमा, एस्क्लेरेनकाइमा, ये जो होते हैं सरल ऊतक हैं। और जटिल ऊतक कौन सा है? तो जटिल ऊतक यानी कि कॉम्प्लेक्स टिश्यू में आता है जाइलम और फ्लोएम। क्लियर? अगर पूछा जाए कि इनमें से कौन सा जटिल ऊतक है और ऑप्शन में आपको दे दिया जाए पेरेन्काइमा, एस्क्लेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा, जाइलम, तो कौन सा जटिल ऊतक है? जाइलम है। ये जितने भी काइमा हैं, पेरेन्काइमा, स्क्लेरेनकाइमा, कोलेनकाइमा, ये सरल ऊतक हैं और जाइलम और फ्लोएम जो है ये जटिल ऊतक है। क्लियर? चलिए इतना याद रखिएगा आप। देखिए पौधे में लचीलेपन का गुण जो होता है यह किस कारण होता है? तो फ्रेंड्स ये होता है कोलेनकाइमा के कारण। कोलेनकाइमा को जो है हिंदी में कहा जाता है स्थूल कोण ऊतक, इसको कहा जाता है स्थूल कोण ऊतक। ठीक है, आपको हिंदी याद नहीं रखना है क्योंकि ये सब अंग्रेजी में ही खास करके पूछा जाता है। ठीक है, तो याद रखेंगे कोलेनकाइमा। यह कोलेनकाइमा जो है यह पौधों को यांत्रिक सहायता प्रदान करता है। क्लियर है? चलिए अच्छा यहाँ पर ध्यान रखेंगे एक है पेरेन्काइमा। यहाँ पर देखिए पेरेन्काइमा है। पेरेन्काइमा का कार्य क्या है? तो पेरेन्काइमा जो है यह पादपों के लिए भोजन का संचय करता है। पादपों के लिए भोजन का संचय करता है पेरेन्काइमा ऊतक। ठीक है, और पेरेन्काइमा ऊतक को ही इसमें ही जो है प्रकाश संश्लेषण की क्रिया होती है और इसमें हरित लव ऊतक यानी कि कोलेनकाइमा इसको कहा जाता है। चलिए आगे मिलेगा सब कुछ हम लोग डिटेल में डिस्कस करेंगे। चलिए ट्रैकिड्स कहाँ पाया जाता है? ट्रैकिड्स जो है ये कहाँ पाया जाता है? तो देखिए अभी मैंने आपको बताया था कि जाइलम और फ्लोएम ये जटिल ऊतक हैं, ठीक है, जाइलम में जो भाग होता है जाइलम के, जाइलम चार विभिन्न प्रकार के तत्वों से बना होता है। ये होता है ट्रैकिड, हिंदी में इसको कहा जाता है वाहिनिकाएँ। क्या कहा जाता है इसको? वाहिनिकाएँ कहा जाता है हिंदी में। ठीक है, जाइलम जो है, जाइलम चार प्रकार के तत्व से बना होता है। एक ट्रैकिड्स होता है जिसको कि वाहिनिकाएँ कहा जाता है, एक वेसल्स होता है, एक क्या होता है, एक वेसल्स होता है जिसको कि वाहिकाएँ कहा जाता है, वाहिकाएँ कहा जाता है। ठीक है, दो तो हो गया। तीसरा है आपका, तीसरा क्या है, तो तीसरा आपका जाइलम फाइबर है और चौथा जो है जाइलम पैरेन्काइमा है। ठीक है, तो ये याद रखेंगे। और फ्लोएम जो होता है, फ्लोएम, फ्लोएम भी जो है यह चार तत्वों से बना होता है। एक चालनी लनिकाएँ जिसको कि सीव ट्यूब कहा जाता है, जिसको क्या कहा जाता है, सीव ट्यूब्स कहा जाता है। पूछा जाए अगर कि सीव ट्यूब्स किसका भाग है तो याद रखेंगे ये किसका भाग है, तो ये फ्लोएम का भाग है। ठीक है, सीव ट्यूब्स, उसके बाद कैम्पेनियन सेल्स, उसके बाद फ्लोएम फाइबर और फ्लोएम पैरेन्काइमा, और उसमें जाइलम फाइबर और जाइलम पैरेन्काइमा पाया जाता है। तो आपको दो ही याद रखना है। उसमें का आपका याद रखना है कौन सा, तो उसमें आपको याद रखना है ट्रैकिड्स और वेसल, ट्रैकिड्स और वेसल्स। ठीक है, जो कि ट्रैकिड्स किसका है, ट्रैकिड्स जाइलम में पाया जाता है। ठीक है, और फ्लोएम में आपको याद रखना है सीव ट्यूब्स, सीव ट्यूब याद रखना है और कैम्पेनियन सेल याद रखना है, कैम्पेनियन सेल। बाकी इसमें भी, इसमें भी है जाइलम फाइबर पाया जाता है, इसमें भी फ्लोएम फाइबर पाया जाता है, इसमें भी जाइलम पैरेन्काइमा पाया जाता है, इसमें भी फ्लोएम पैरेन्काइमा पाया जाता है। क्लियर। चलिए, जंतु के शरीर को ढकने या बाहर रक्षा प्रदान करने वाले ऊतक को कहते हैं। जंतु के शरीर को ढकने या बाहर रक्षा प्रदान करने वाले ऊतक को कहते हैं। अब देखिए ये जंतु ऊतक आ गया। ठीक है, अभी हमने पादप ऊतक के बारे में पढ़ा था, जंतु ऊतक आ गया। जंतु ऊतक भी ये चार प्रकार के होते हैं। कौन कौन से, तो एक एपिथेलियम ऊतक, इसको हिंदी में उपकला ऊतक कहा जाता है, एपिथेलियम ऊतक जो कि यहाँ पर दिया गया है। एक ये हो गया, एक संयोजी ऊतक हो गया, संयोजक ऊतक दिया गया, संयोजी ऊतक जिसको कि हम लोग कनेक्टिंग टिश्यू कहते हैं, जिसमें कि ब्लड, अस्थि, उपास्थि संयोजी ऊतक के उदाहरण होते हैं। क्लियर। एक पेशी ऊतक हो गया, पेशी ऊतक जिसको कि मस्क्यूलर टिश्यू कहा जाता है। एक हो गया तंत्रिका ऊतक जिसको कि नर्वस टिश्यू कहा जाता है। क्लियर। ये चार ऊतक हो गए। अब इनमें से जंतु के शरीर को ढकने या बाहर रक्षा प्रदान करने वाला ऊतक कौन सा है, बहुत ही आसानी से आप बना लीजिएगा। अभी चार ऊतकों का मैंने नाम बताया था। देखिए संयोजी ऊतक यह तो ढक नहीं सकता है, पेशी ऊतक मस्क्यूलर टिश्यू ये भी नहीं ढक सकता है। ठीक है, और आपको ऊपर कौन ढकेगा, कुछ जो, जो चमड़ा है वही ढकता है ना, तो चर्मा को चर्म जो है चमड़ा एपिडर्मिक आपने पढ़ा है, तो इसी तरह से एपिथेलियम ऊतक इस तरह से रिलेट करके आप याद रख सकते हैं। ऑप्शन तीन इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि जिन ऊतकों में क्लोरोफिल पाया जाता है उससे क्या कहते हैं। तो अभी मैंने बताया था ये पादप उत्तक की बात हो रही है जिसमें क्लोरोफिल पाया जाता है, उसको हम लोग क्लोरेनकाइमा कहते हैं। क्या कहते हैं? क्लोरेनकाइमा। पेरेनकाइमा का ही यह पेरेनकाइमा में ही होता है क्लोरेनकाइमा। क्लियर। अच्छा, ये जो मृदुत्तक है क्लोरेनकाइमा है, उसमें कैविटीज पाई जाती है। उसमें क्या पाई जाती है? कैविटीज पाई जाती है, यानी कि हिंदी में इसको कहेंगे इसमें गुहिकाएं पाई जाती हैं। गुहिकाएं पाई जाती हैं जिसमें क्या होता है, जिसमें जलीय पौधे के तैरने के लिए कैविटीज होती हैं और इसको जो है क्या कहा जाता है, इसको एरेनकाइमा कहा जाता है। इसको कहा जाता है एरेनकाइमा। यहाँ मैं लिख देता हूँ, इसको कहा जाता है एरेनकाइमा। क्लियर। तो जलीय पौधों के लिए जब बात करेगा तो एरेनकाइमा याद रखेंगे, जो जो तैरने के लिए गुहिकाएं होता है, कैविटीज रहता है। और जब क्लोरोफिल की बात करेगा तो इसको क्लोरेनकाइमा कहेंगे। क्लियर। चलिए, टफ है ना थोड़ा सा, लेकिन इसी लेवल के प्रश्न होते हैं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन आर्थ्रोपोडा का उदाहरण नहीं है? तो देखिए आर्थ्रोपोडा संघ जो है इसमें आता है तितली, मक्खी, तिलचट्टा, मकड़ी, ये सब आता है। केंचुआ नहीं आता है। केंचुआ जो है ये एनेलिडा संघ के अंतर्गत आता है। केंचुआ, जोंक, ये सब जो आता है, केंचुआ, जोंक, ये सब एनेलिडा संघ के अंतर्गत आते हैं। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे फ्रेंड्स। एक बार सेशन को लाइक कर दीजिए। और देखिए हम लोग bihar police कांस्टेबल के लिए 50 से अधिक इंपॉर्टेंट प्रश्नों को कवर किया हुआ है। मैंने सबका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, प्लेलिस्ट बना दिया है, आप चैनल पर चले जाइए और प्लेलिस्ट ओपन करके देख लीजिएगा। संवेग का एसआई मात्रक है, संवेग का एसआई मात्रक है। अच्छा, संवेग यानी कि मोमेंटम की बात की जा रही है। अब मोमेंटम से आपको याद होगा कि मोमेंटम इक्वल टू क्या होता है, तो मास इंटू वेलोसिटी होता है। मास इंटू वेलोसिटी होता है। अब मास का क्या हो जाएगा, मास का किलोग्राम हो जाएगा और वेलोसिटी का क्या हो जाएगा, मीटर पर सेकंड हो जाएगा। यही तो यूनिट है मोमेंटम का। तो देखिए कहाँ पर दिया गया, KG metre per second, KG metre per second option दो में दिया गया है। अगला प्रश्न, किसी वस्तु का भार पानी के अंदर क्या होता है, बढ़ जाता है, घट जाता है, समान रहता है या इनमें से कोई नहीं। बताएंगे किसी वस्तु का भार पानी के अंदर क्या होता है। तो देखिए किसी भी वस्तु को जब पानी में डुबाई जाती है तो उस पर एक ऊर्ध्वगामी यानी कि ऊपर की ओर एक बल कार्य करता है, जिसका परिणाम द्रव के भार के बराबर होता है। क्लियर। आपने पढ़ा होगा ये आर्किमिडीज का सिद्धांत है। तो कोई भी वस्तु जो है जब पानी में उसको डाला जाता है तो वस्तु का भार पानी के अंदर क्या होता है, घट जाता है। ऑप्शन नंबर दो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे हम लोग कि दो कण के बीच, थोड़ा सा छोटा कर दूं ताकि स्पष्ट आपको दिखाई दे। देखिए दो कण के बीच गुरुत्वाकर्षण बल उसके बीच की दूरी के किस प्रकार संबंधित है। गुरुत्वाकर्षण बल आपने पढ़ा होगा, न्यूटन का गुरुत्वाकर्षण का नियम भली भांति आपको याद होगा कि ब्रह्मांड में किसी ब्रह्मांड में किन्हीं दो पिंडों के मध्य कार्य करने वाला आकर्षण बल उनके उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती, उनके द्रव्यमानों के गुणनफल के समानुपाती और उनके मध्य की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। यानी ये फॉर्मूला आपको भली भांति याद होगा कि F equal to G, G क्या है यहाँ पर, तो जी जो है फ्रेंड्स यह एक यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक है। अभी मैंने आपको बताया था कि किन्हीं दो पिंडों के मध्य कार्य करने वाला आकर्षण बल उनके द्रव्यमान के गुणनफल, चूंकि दो यहाँ पर पिंड हैं तो एक पिंड का द्रव्यमान m1 हो गया और एक पिंड का m2 हो गया, उनके द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती और उनके बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती होता है। ये दूरी है, d को हम डिस्टेंस से डिनोट कर रहे हैं, ठीक है, कहीं कहीं आर भी लिखा रहेगा इस तरह से, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, अब यहाँ पर देख सकते हैं ये जो रिलेशन है यहाँ पर, ये क्या हो जाएगा, F is inversely proportional to D square, ठीक है। एक तो था directly proportional to M one into M two, ठीक है, उनके दोनों के द्रव्यमान के गुणनफल के समानुपाती, और इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू बीच की दूरी के वर्ग के व्युत्क्रमानुपाती। क्लियर, तो ये वाला जो है रिलेशन सही दिया गया है। अच्छा, यहाँ पर अब ये बात जी की आई है, जी क्या है, तो जी मैंने बताया था यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट है, इसका मान पूछा जाता है, जी का मान कभी-कभी पूछा जाता है, तो आप याद रखेंगे six point six into ten to the power minus eleven, और ये यूनिट आपको खास करके याद रखना है newton metre square per K G square. Clear है, चलिए आगे बढ़ा जाए, नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा, फ्रेंड्स प्लीज़ एक बार वीडियो को लाइक कर दीजिए। देखिए पृथ्वी के सतह के नीचे जाने पर जी का मान क्या है, जी का मान क्या होता है, जी का मान तो आपको पता है ना nine point eight metre per second square होता है। तो बताएंगे जी का मान पृथ्वी के सतह के नीचे जाने पर क्या होता है। देखिए पृथ्वी के सतह से आप नीचे जाइए या ऊपर जाइए, जी का मान जो है सदैव घटता है ऊपर या नीचे जाने पर। जी का मान अधिकतम कहाँ पर होता है, तो अधिकतम ध्रुव पर होता है। जी का मान अधिकतम कहाँ पर होता है, ध्रुव पर होता है। और न्यूनतम कहाँ पर होता है, तो न्यूनतम जो है जी का मान ये भूमध्य रेखा पर होता है, भूमध्य रेखा पर होता है, इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न कर लेंगे कि जिन ऊतकों में क्लोरोफिल पाया जाता है उससे क्या कहते हैं। अभी जस्ट इस प्रश्न को मैंने बताया है और ये प्रश्न खास करके मैंने आपके लिए रखा है कि आप इसका आंसर कमेंट करेंगे, आपको इसका आंसर आना चाहिए क्योंकि कितने अच्छे तरीके से मैंने बताया है। चलिए फटाफट इसका आंसर कमेंट कर दीजिएगा लोग। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे कि पौधे में वाष्प उत्सर्जन किसके द्वारा होता है। पौधे में वाष्प उत्सर्जन जो होता है यह किसके द्वारा होता है, तो देखिए सबसे पहले आप यहाँ पर ध्यान देंगे कि पौधे में वाष्प वाष्प उत्सर्जन जो होता है यह होता है स्टोमेटा के द्वारा, यानी कि हिंदी में इसको रंध्र कहा जाता है, ठीक है, रंध्र के द्वारा होता है। कहीं कहीं रंध्र आपको रहेगा तो दोनों याद रखेंगे। अच्छा, ये जो वाष्पोत्सर्जन की दर है ये किन किन बातों पर निर्भर करती है, ये बहुत ज़रूरी है। देखिए, प्रकाश की तीव्रता बढ़ने पर, जब प्रकाश की तीव्रता बढ़ेगी तब वाष्प वाष्प उत्सर्जन की दर भी बढ़ेगी। प्रकाश की तीव्रता बढ़ेगी, थोड़ा सा कॉमन सेंस लगाना है, प्रकाश की तीव्रता जब बढ़ेगी तो वाष्प उत्सर्जन की दर भी बढ़ेगी, ठीक है। तापमान जब बढ़ेगा तो वाष्प वाष्प उत्सर्जन की भी दर बढ़ जाएगी, यानी कि प्रकाश की तीव्रता बढ़ा तो भी वाष्प उत्सर्जन बढ़ गई, तापक्रम बढ़ा तो भी वाष्प उत्सर्जन बढ़ गई। आर्द्रता जब बढ़ेगा तब वाष्प उत्सर्जन की दर घट जाएगी, आर्द्रता जब बढ़ेगा तब वाष्प उत्सर्जन की दर घट जाएगी। वायु की गति भी तेज होगा तब भी वाष्प उत्सर्जन तेजी से होगा। क्लियर? तो सिर्फ आर्द्रता में घट जा रही है, आर्द्रता बढ़ने पर वाष्प उत्सर्जन घट जाती है, इसको नोट डाउन कर लीजिए आप। चलिए, अच्छा, आर्द्रता जो है ह्यूमिडिटी अंग्रेजी में इसको कहते हैं, ठीक है, याद रखेंगे। वाष्प उत्सर्जन की दर को किसके द्वारा मापा जाता है? तो वाष्प उत्सर्जन की दर जो है इसको मापा जाता है गैनोंग पोटोमीटर के द्वारा, गैनोंग पोटोमीटर के द्वारा, ठीक है, याद रखेंगे। हिंदी में मैं लिख देता हूँ गैनोंग पोटोमीटर, गैनोंग पोटोमीटर के द्वारा वाष्प उत्सर्जन की दर को मापा जाता है। चलिए, तो ये स्टोमेटा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अस्थि कैसा ऊतक है? अभी मैंने आपको बताया अस्थि, उपास्थि, ब्लड यानी कि रक्त, ये जो है ये संयोजी ऊतक हैं, कनेक्टिंग टिश्यू हैं। क्लियर? चलिए अगला प्रश्न है कि जंतुओं में भोजन का संग्रहण कौन सा ऊतक करता है? अच्छा, ये तो जंतु हो गया, अगर पादप में पूछ ले तो पादप में भोजन का संग्रहण कौन करता है? तो अभी मैंने आपको बताया था कि पादप में भोजन का संग्रहण जो है, भोजन का संचय जो है, यह पैरेन्काइमा करता है। कौन करता है? तो ये पैरेन्काइमा करता है। मैंने बताया भी था कि पैरेन्काइमा करता है, ठीक है, पैरेन्काइमा करता है। और जंतुओं में भोजन का संग्रहण पेशी ऊतक करता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। खाली स्थान दिया गया है, तंत्रिका ऊतक की एक इकाई होती है। तंत्रिका ऊतक की इकाई जो है यह कौन सी होती है? इसमें से न्यूरॉन है। न्यूरॉन तंत्रिका ऊतक की इकाई होती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सरल ऊतक का प्रकार नहीं है? अच्छा, सरल ऊतक के बारे में और जटिल ऊतक के बारे में मैंने बताया था। जटिल ऊतक दो ही चीज़ याद रखना है, जाइलम और फ्लोएम जटिल ऊतक हैं। बाकी जो भी आपका पेरेन्काइमा, कोलेनकाइमा, स्क्लेरेन्काइमा ये सब दिख गया, ये आपके सरल ऊतक हैं। तो फ्लोएम जटिल ऊतक है, फ्लोएम और जाइलम ये दोनों जटिल ऊतक हैं, ठीक है, याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि शैवालों में किस तरह का विभाजन पाया जाता है? जो शैवाल हैं उनमें किस तरह का विभाजन पाया जाता है? तो देखिए अर्धसूत, इसमें जो है असूत्री विभाजन पाया जाता है। असूत्री विभाजन जो है ये जीवाणु, असूत्री विभाजन जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ शैवाल, इन सब में पाया जाता है, ठीक है। जीवाणु, कवक, प्रोटोजोआ, शैवाल में असूत्री विभाजन पाया जाता है। क्लियर, याद रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि एक किलोवाट आवर, एक किलोवाट आवर कितने जूल के बराबर होता है? एक किलोवाट आवर बराबर होता है तीन दशमलव छः गुना दस के पावर छः जूल, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कि मानवों में ध्वनि की श्रव्यता का औसत परास क्या है? मानवों में ध्वनि की श्रव्यता का औसत परास क्या है? तो ये औसत परास जो है ये 20 हर्ट्ज से लेकर के 20 हर्ट्ज से लेकर के 20,000 हर्ट्ज है, ठीक है। और ये देखिए 20,000 जो हर्ट्ज है इसको 20 किलो हर्ट्ज भी कहा जाता है, तो ऑप्शन ए राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, ये जो 20 हर्ट्ज से कम की जो आवृत्ति वाली ध्वनि तरंग है इसको कहा जाता है, क्या कहा जाता है? इसको इंफ्रासोनिक कहा जाता है। और ये 20 किलो हर्ट्ज से जो अधिक की होती हैं इसको अल्ट्रासोनिक कहा जाता है। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न करेंगे कि ध्वनि का वेग, ध्वनि का वेग और आवृत्ति, आवृत्ति को इस तरह से थोड़ा सा लिख लीजिए ताकि आपको पता चले इस तरह से, ठीक है। एवं तरंग दैर्घ्य के संबंध आपको बताना है। तो देखिए आपने पढ़ा होगा फ्रेंड्स कि किसी माध्यम में तरंग का वेग उसकी आवृत्ति और तरंग दैर्घ्य के गुणनफल के बराबर होता है। किसी माध्यम में तरंग का वेग, तरंग का वेग उसकी आवृत्ति, उसकी आवृत्ति और तरंग दैर्घ्य के गुणनफल के बराबर होता है। तो ये वाला रिलेशन है, कहाँ पर है ये वाला रिलेशन? तो देखेंगे ये वाला रिलेशन जो है फ्रेंड्स ये आपका यहाँ पर दिया गया है, ठीक है, यहाँ पर दिया गया है। तो इस तरह से आप इसको यहाँ पर सुधार कर लीजिएगा, इस तरह से बना लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे। अगला प्रश्न है हमारा कि एक मशीन 200 जूल का कार्य 8 सेकंड में करती है तो मशीन की सामर्थ्य कितनी है? मशीन की सामर्थ्य यानी कि मशीन का पावर पूछा जा रहा है, बताएंगे राइट आंसर क्या हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, पावर बराबर क्या होता है? तो पावर बराबर होता है work upon time, work upon time यानी कि कार्य बटा समय होता है। कार्य दिया गया है कितना? तो कार्य 200 जूल दिया गया है, समय दिया गया है 8 सेकंड। अब इसको आप लोग सॉल्व कर देंगे तो ये आपका आठ दूना सोलह और आठ पच्चीस चालीस यानी कि पच्चीस आ गया। और पावर का यूनिट आपको याद रखना है क्योंकि यहाँ 25, यहाँ दो जगह है, तीन जगह है, तो पावर का वाट होता है, तो 25 वाट इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए स्नायु और कंडरा, अब ये शुद्ध हिंदी है। स्नायु को अंग्रेजी में कहा जाता है, क्या कहा जाता है? तो स्नायु को अंग्रेजी में कहा जाता है लिगामेंट्स। स्नायु को क्या कहा जाता है? लिगामेंट्स कहा जाता है। यहाँ मैं लिख देता हूँ लिगामेंट्स, ठीक है। ये स्नायु है स्नायु को लिगामेंट कहा जाता है और कंडरा को टेंडन कहा जाता है। कंडरा को क्या कहा जाता है? कंडरा को टेंडन कहा जाता है। तो स्नायु और कंडरा यानी कि लिगामेंट्स और टेंडन ये क्या हैं? तो ये संयोजी ऊतक के उदाहरण होते हैं। संयोजी ऊतक याद रखेंगे। अच्छा, लिगामेंट्स का कार्य पूछा जाता है। लिगामेंट्स क्या करता है? यानी कि जो स्नायु है ये दो हड्डियों को एक साथ जोड़ता है और टेंडन जो है ये हड्डी और मांसपेशी को जोड़ता है, और ये दो हड्डी, हड्डी को हड्डी से जोड़ता है लिगामेंट, और हड्डी को मांसपेशी से जोड़ता है टेंडन। क्लियर। चलिए अगला प्रश्न है कि आवृत्ति का एसआई मात्रक आपसे पूछ लिया गया है। बताएंगे कि आवृत्ति का एसआई मात्रक क्या होता है। तो आवृत्ति का एसआई मात्रक जो होता है हर्ट्ज होता है। ठीक है, आपने ये तो पढ़ा होगा। अच्छा, आवृत्ति और टाइम पीरियड का गुणनफल एक होता है। टाइम पीरियड और जो आवृत्ति है, आवृत्ति या इसी तरह से मैं लिख देता हूँ, ठीक है, इसका गुणनफल एक होता है। तो आवृत्ति बराबर अब क्या हो जाएगा? तो एक बटा टाइम पीरियड हो जाएगा, यानी कि ऑप्शन डी, ऑप्शन सी जो है ऑप्शन तीन नंबर सेकंड इनवर्स इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक पिंड का वेग उसके प्रारंभिक वेग का तीन गुना करने पर, एक पिंड का वेग उसके प्रारंभिक वेग के तीन गुना करने पर उसकी गतिज ऊर्जा क्या होगी। अब देखिए गतिज ऊर्जा हाफ एम we square कर रहा है प्रश्न में कि मास में कोई चेंजिंग नहीं है और ये तीन गुना उसकी ऊर्जा प्रारंभिक वेग कर दिया जा रहा है, तो यानी कि थ्री we square हो गया। अब यहाँ पर हाफ एम तीन तिरका नौ we square हो जाएगा। मैंने आपको बताया है कि जब भी आप गतिज ऊर्जा वाला प्रश्न को सॉल्व करेंगे तो इसमें से आप फार्मूला को बाहर निकालेंगे। अब इसमें फार्मूला क्या है काइनेटिक एनर्जी का, हाफ एम और we square, तो यहाँ पर निकाल दीजिए हाफ एम और we square, अंदर क्या बच गया, अंदर नौ बचा, इस नौ को बाहर कर दीजिए। एक ही बात तो है, तो इससे पता भी चल जाएगा कितना है, तो नौ गुनी हो गई। ठीक है, ये काइनेटिक एनर्जी है, नौ गुनी हो गई, तो इस तरह से नौ गुनी राइट आंसर हो जाएगा। चलिए वायरस में हो, वायरस से होने वाला रोग निम्नलिखित में से नहीं है, इनमें से कौन सा वायरस से होने वाला रोग नहीं है? तो डेंगू वायरस से होता है, इन्फ्लुएंजा भी होता है, एड्स भी होता है, हैजा नहीं होता है। हैजा जो होता है ये जीवाणु से होता है, हैजा बैक्टीरिया जीवाणु से होने वाला रोग है। नेक्स्ट है कि संक्रमित पेयजल से फैलने वाला रोग कौन सा है? संक्रमित पेयजल से फैलने वाला जो रोग है यह कौन सा रोग है? तो फ्रेंड्स यह हेपेटाइटिस है, हेपेटाइटिस है, राइट आंसर हेपेटाइटिस हो जाएगा। ठीक है, लीवर को प्रभावित करता है। एंटीबॉडी का निर्माण किस कोशिका के द्वारा होता है? एंटीबॉडी का निर्माण जो है यह होता है किसके द्वारा? यहाँ सुधार करेंगे इसको, लिम्फो इस तरह से लिखिए, ठीक है, लिम्फ्रो नहीं होगा, ये लिम्फोसाइट होता है, लिम्फो, लिम्फोसाइट्स, ठीक है, बना लीजिए इसको लिम्फोसाइट्स। चलिए बताइएगा कि एंटीबॉडी का निर्माण किस कोशिका के द्वारा होता है? तो एंटीबॉडी का निर्माण जो है ये लिम्फोसाइट्स के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है? लिम्फोसाइट्स के द्वारा होता है।
सेम प्रश्न जो है बीपीएससी में पूछा गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे कि ईसीजी का पूरा नाम क्या है। ईसीजी का पूरा नाम क्या है? ईसीजी का और एक ईईजी होता है। ईईजी यह हृदय के लिए होता है, ये मस्तिष्क के लिए होता है और ईसीजी हृदय के लिए होता है, ठीक है। ईसीजी हृदय के लिए और ईईजी जो है ये मस्तिष्क के लिए, याद रखिएगा। क्लियर। चलिए अब बताइए कि ईसीजी का पूरा इसका नाम क्या है, फुल फॉर्म क्या है। तो ईसीजी का क्या होता है? तो ईसीजी का होता है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम। तो इनमें से कोई नहीं होगा क्योंकि कार्डियोग्राम नहीं, कार्डियोग्राफ दिया गया, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राम होता है। और ईईजी का क्या होता है? ईईजी का होता है इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम, इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राम, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्त प्लाज्मा में सबसे अधिक मात्रा में मौजूद है। तो रक्त प्लाज्मा जो होता है इसमें सबसे अधिक मात्रा में, अच्छा रक्त में प्लाज्मा कितना होता है? तो रक्त में प्लाज्मा पचपन प्रतिशत लगभग होता है। रक्त में प्लाज्मा कितना होता है? तो लगभग पचपन प्रतिशत। और प्लाज्मा में क्या होता है सबसे ज़्यादा? तो प्लाज्मा में लगभग नब्बे प्रतिशत जल होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि रक्तचाप का सामान्य से अधिक हो जाना क्या कहलाता है? रक्तचाप का, ब्लड प्रेशर का सामान्य से अधिक हो जाना क्या कहलाता है? तो फ्रेंड्स ये हाइपरटेंशन कहलाता है। हाइपरटेंशन का केस आपने पढ़ा भी होगा, सुना भी होगा, ठीक है। हाइपरटेंशन होता है। देखिए किसी, किस गैस के कारण पावरोटी या केक फूल करके मुलायम और स्पंजी हो जाते हैं? किस गैस के कारण? तो यह गैस जो है जिसके कारण पावरोटी और केक या रोटी फूलता है, कार्बन डाइऑक्साइड है, कार्बन डाइऑक्साइड है, ठीक है। चलो उसके बाद देखिए निम्नलिखित में से किसका उपयोग जो है सोडा अम्ल अग्निशामक के रूप में किया जाता है? अग्निशामक के रूप में किया जाता है, बताएंगे। अग्निशामक के रूप में किया जाता है किसका इसमें से इस्तेमाल? तो ये बेकिंग सोडा का किया जाता है। Baking soda N A H C O three, baking soda खाने वाला सोडा है। चलिए अगला प्रश्न है हमारा कि नेटल पौधे, नेटल एक तरह का पौधा होता है, नेटल पौधे के पत्तों को छूने पर डंक जैसा दर्द होता है, यह दर्द किस अम्ल के स्राव से होता है? तो नेटल पौधे की पत्तियों पर जो होता है क्या होता है? मेथनोइक अम्ल होता है। ये डंक जो होता है उसमें मेथनोइक अम्ल जो है स्रावित होता है, मेथनोइक अम्ल याद रखिएगा, ठीक है, VVI question है। नेक्स्ट है हमारा कि दो आठ एक किस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है? तो दो आठ दस और ग्यारह, यानी कि ग्यारह एटॉमिक नंबर किसका है? अगर आपको याद है तो आप आसानी से इसको सॉल्व कर लीजिएगा। ग्यारह सोडियम का होता है, ठीक है, ग्यारह सोडियम का होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि निम्नलिखित किरणों में से सबसे अधिक वेधन क्षमता किसमें होती है? सबसे अधिक वेधन क्षमता जो होती है ये किसकी होती है? तो सबसे ज़्यादा वेधन क्षमता जो है ये गामा किरण की होती है। किसकी होती है? गामा किरण की वेधन क्षमता सबसे ज़्यादा होती है, तो गामा किरण हो जाएगा। और सबसे ज़्यादा आयनन क्षमता किसका होता है? सबसे ज़्यादा आयनन क्षमता किसका होता है? तो सबसे ज़्यादा आयनन क्षमता जो है ये अल्फा किरण का होता है। अगला प्रश्न कि 573 केल्विन का समतुल्य तापमान सेंटीग्रेड में क्या होगा? तो आपको पता है कि सेंटीग्रेड में हम जब भी सेंटीग्रेड से हम केल्विन में जाते हैं तो सेंटीग्रेड से केल्विन में 273 जोड़ देते हैं, 273 जोड़ देते हैं ना, आपको याद है ना कि जीरो डिग्री सी प्लस दो सौ तिहत्तर, ये केल्विन में इस तरह से हम लोग इसको बदलते हैं। तो देखिए अब आपको उल्टा आना है, केल्विन से सेल्सियस में आना है, तो आपको क्या करेंगे, 573 में से 273 को घटा देंगे तो आपको सेंटीग्रेड मिल जाएगा। तो जीरो, ये आपका कितना हो जाएगा जीरो, और 5 में से 2 गया 3, यानी कि 300 डिग्री सेंटीग्रेड हो जाएगा। बर्फ का गलनांक है, बर्फ का गलनांक जीरो डिग्री सेंटीग्रेड है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा केल्विन में दिया गया 273 केल्विन, क्लियर। गर्मियों में घड़े का जल निम्नलिखित प्रक्रमों में से किसके कारण ठंडा हो सकता है? किसके कारण ठंडा हो सकता है? तो ये ठंडा होता है ये वाष्पीकरण के कारण होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कोशिका की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? कोशिका की सबसे बाहरी परत को क्या कहते हैं? तो कोशिका की जो सबसे बाहरी परत है इसको कोशिका झिल्ली कहा जाता है, कोशिका झिल्ली कहा जाता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा, अच्छा कोशिका की खोज किसने किया था? रॉबर्ट हुक ने किया था। चलिए मानव शरीर में पाई जाने वाली निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि अंतःस्रावी और बहिःस्रावी दोनों है? कौन सी ग्रंथि जो है ये अंतःस्रावी भी है और बहिःस्रावी भी है? तो यह ग्रंथि कौन सी है? यह ग्रंथि अग्नाशय है। अग्नाशय से ही इंसुलिन स्रावित होता है, ध्यान रखिएगा आप, ठीक है। चलिए ईस्ट में अलैंगिक जनन किसके द्वारा होता है? अच्छा ईस्ट में और अमीबा में याद रखेंगे, ईस्ट में और अमीबा में ये अलैंगिक जनन होता है। किसमें, क्या, कौन सा जनन होता है? अलैंगिक जनन होता है ईस्ट में और अमीबा में। और ईस्ट में अलैंगिक जनन जो होता है यह किसके द्वारा होता है? तो मुकुलन के द्वारा। और अमीबा में जो होता है ये द्विविखंडन के द्वारा होता है, ठीक है, द्विविखंडन के द्वारा, इसे भी आप याद रखिएगा। चलिए अगला प्रश्न है कि पौधे के मादा भाग को क्या कहा जाता है? मादा भाग जो है इसमें से जयांग है और पुंकेसर नर भाग होता है, क्लियर। पौधों के मादा भाग, पौधे का नहीं पुष्प का इस तरह से अगर मादा भाग रहे तो ज़्यादा बेटर रहता है, इस तरह से भी याद रखेंगे, जयांग हो जाएगा। चलिए निम्नलिखित में से कौन पादप हार्मोन नहीं है? पादप हार्मोन इसमें से कौन सा नहीं है, बताइए, सोच समझ करके आंसर दीजिए।
एथिलीन बिल्कुल है, ये फलों के पकाने में सहायक होता है। ऑक्सिन भी है, साइटोकाइनिन भी है। साइटोकाइनिन कोशिका विभाजन में सहायक होता है। ऑक्सीटोसिन नहीं है। ऑक्सीटोसिन जो है यह पादप हार्मोन नहीं है, यह जंतु हार्मोन है। दुग्ध स्रावण के लिए यह जिम्मेदार होता है, यानी कि दूध निष्कासन के लिए उत्तरदायी होता है ऑक्सीटोसिन हार्मोन। ऑक्सीटोसिन हार्मोन को लव हार्मोन भी कहा जाता है, ये भी आप ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंड्रोजन क्या है। अब यहाँ पर ज़रा ध्यान से सुनिएगा, आपको डाउट होगा लेकिन क्लियर करता हूँ। एंड्रोजन हार्मोनों का एक समूह है, एंड्रोजन हार्मोनों का एक समूह है जिसको कि नर हार्मोन कहा जाता है, नर हार्मोन कहा जाता है। लेकिन एंड्रोजन नर और मादा दोनों में पाया जाता है और इसको कहा जाता है नर हार्मोन, लेकिन पाया जाता है नर और मादा दोनों में, लेकिन ये कहा जाता है नर हार्मोन। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा कि पीतल एक मिश्र धातु है। पीतल जो है किसका मिश्र धातु है? तो पीतल जो है ये तांबा और जस्ता का मिश्र धातु है, तांबा और जिंक का यानी कि जस्ता का मिश्र धातु है। अगला प्रश्न कि कौन सी अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? कौन सी अधातु है जो कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में होती है? बताएंगे भाई, राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा? तो यह अधातु जो है यह ब्रोमीन है। ठीक है, एल्काइन का सामान्य फॉर्मूला पूछा गया है, एल्केन, एल्कीन और एल्काइन। एल्काइन का क्या होगा? एल्काइन का क्या होगा? तो एल्काइन का जो होगा फॉर्मूला इसका, ये आपका C N H two N minus two हो जाएगा एल्काइन का। ये एल्कीन का है, ये एल्केन का है। चलो उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मेंडलीव ने अपने सारणी में तत्वों को किस आधार पर व्यवस्थित किया था? मेंडलीव ने अपने आवर्त सारणी में तत्वों को किस आधार पर व्यवस्थित किया था? चलिए, आवर्त सारणी का जनक कहा जाता है दमित्री मेंडलीव को। तो इन्होंने रासायनिक गुणधर्म के आधार पर, परमाणु द्रव्यमान के और मूल गुणधर्म के आधार पर, यानी कि उपरोक्त सभी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है कि मेंडलीव ने जब अपना कार्य आरंभ किया तब तक ज्ञात तत्वों की संख्या कितनी थी? तो टोटल तिरसठ ज्ञात तत्व थे। ठीक है, चलिए ये प्रश्न आपके लिए है, इसका आंसर आप कमेंट करके बताइएगा। और क्या बताइए, आपने पचास परसेंट सॉल्व कर दिया है। आंत्रज्वर मानव शरीर के किस अंग को प्रभावित करता है? राइट आंसर कमेंट करके इसका बताइएगा। वीडियो को प्लीज़ लाइक कर दीजिए और इसको शेयर कर।